तो ये है जी मेरी nihari का फ़ाइनल लुक और मैंने चिकन को काटा नहीं है, एक ही पीस अभी काटा है। जब हम सर्व कर रहे होंगे तो।
Assalamualaikum, welcome to Wajihas cooking vlogging. कैसे हैं आप सब? ठीक ठाक, फिट फाट मज़े में? मैं भी अल्लाह के करम से बिल्कुल ठीक हूँ। तो आज मैं आपके लिए chicken nihari recipe लेकर आई हूँ, वो भी शान के रेसिपी के इस रेसिपी मसाले के साथ। मोस्टली हमारे पाकिस्तान में ख़वातीन shan nihari मसाले से ही nihari बनाती हैं और अगर मैं अपनी बात करूँ तो मैं भी प्रेफर करती हूँ, बहुत ईजी हो जाता है क्योंकि nihari के जो अमूमन मसाले होते हैं ना वो हमारे घर में हर वक्त मौजूद नहीं होते, इनके कुछ ख़ास मसाले होते हैं। कभी अपने मसाले से भी बना कर दिखाऊंगी, लेकिन ये वाला बड़ा अच्छा इंस्टेंट होता है, फ़ौरन से बन जाती है। तो ये एक एक किलो वाला पैकेट होता है जो कि आधा मैं यूज़ कर चुकी हुई हूँ और आधा मैं आज आपके सामने यूज़ करूँगी। अच्छा, जो लोग मेरे चैनल पर नए हैं प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, साथ साथ वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा और इस रेसिपी को आप ज़रूर ट्राई करेंगे ज़रूर। अच्छा जी, ये मैंने ना जो है मैंने बताया मैंने चिकन लेकर रखी हुई है। तो मैंने गोल्डन पीस जब लेने गई तो मैंने कहा एक पीस ना ऐसी आप छोड़ दीजिए, यानी एक किलो चिकन में से मैंने सिर्फ ये एक पीस अलग करवा लिया था। I think ये एक से डेढ़ पाव के करीब होगा या उससे ज़्यादा होगा, लेकिन रेसिपी मैं आपको उसी के मुताबिक दूंगी, आधा किलो के मुताबिक, ठीक है ना। और जो है ना फिर मैंने ये जो उसके साथ अच्छा जो बोनलेस ली थी उसकी जो हड्डियाँ बची थी वो भी मैंने अलग करवा ली। मैंने कहा कभी सालन बनाऊँगी तो वो भी इसमें साथ साथ डाल दूँगी ताकि जो है ना उसका थोड़ी सी यखनी अच्छी से निकल आए। इस पीस को अच्छे से आपने वॉश कर लेना है। इसमें एक बस एक पीछे छोटी सी हड्डी, जैसे पसलियों वाली हड्डी होती है ना वो होती है, जैसे कि साइड में आपको दिख रही है, बस इतनी ही चिकन होगी, इसके अलावा और कुछ भी नहीं होगा। अच्छे से वॉश करना है। मैंने तो पानी में डाल के बिल्कुल छोड़ दिया था, इसकी स्मेल वगैरह सब कुछ निकल जाए। अच्छा जी, और प्लीज़ जो है ना मैं मैं ये कहूँगी कि जो है ना जब भी शान का मसाला यूज़ करें ना आप लोग डायरेक्ट पतीली में मत डाला करें। शान का क्या अपने घर के मसाले भी ना पहले पानी में भिगो लें या फिर दही में भिगोएं, तो उससे आपके सालन का कलर और टेस्ट टोटली डिफरेंट आता है बनिस्बत इसके कि आप डायरेक्ट जलते हुए तेल में डाल देते हैं ना, उससे एक अलग टेस्ट आता है। तो यहाँ पे पतीली में सिर्फ इतना तेल लेना है कि आपकी पतीली ग्रीस हो जाए, ठीक है। बहुत ज़्यादा तेल नहीं लेना। कोई भी पतीली है, सॉस पैन है, जिसमें भी बना रहे हैं, इवन के देग भी में भी बना रहे हैं ना छोटी वाली, तो उसमें भी देखिए मैंने ये आधा किलो का समझे साशे था, आधा किलो nihari के लिए मैंने पानी में डाल के भिगो के एक तरफ रख दिया। इसके अलावा ना मैंने नमक, ते नमक मसाला कुछ भी नहीं डाला। अदरक लहसुन तीन से तीन टेबल स्पून भर के डालेंगे, क्योंकि nihari की ये चिकन जो है ना इतनी बड़ी मैंने साबुत ली है, इसकी स्मेल भी तो हमें ख़त्म करनी है ना, तो मैंने तीन टेबल स्पून अदरक लहसुन का पेस्ट डाला। अच्छा, उसमें जो है ना पहले पेस्ट डालेंगे, फिर ऑयल इतना ही लिया जाएगा जितना कि मैं आपको बता चुकी हूँ। ये दो चार हड्डियाँ, अगर गर्दन की हड्डी है ना आपके पास तो वो भी डाल देंगे ना तो बड़ा अच्छा टेस्ट आएगा। फिर इस चिकन के पीस को आपको इतना ज़्यादा फ्राई करना है कि ये अपना कलर चेंज कर दे और जो है ना ऑयल सेपरेट हो जाएगा अदरक लहसुन के साथ और इतनी खूबसूरत सी खुशबू, <laughs> खूबसूरत सी नहीं, बहुत प्यारी सी खुशबू आने लगेगी जो कि आपको अच्छी लगेगी। तो इसका मतलब आपके चिकन अच्छे से डन हो गया है। उसके बाद मैंने ये तेल डाल, तेल सॉरी, ये सारे मसाले जो कि मैंने पानी में भिगो के रखे हुए थे ये डाल दिए और इसको डालने के बाद भी मैं अच्छे से तलूँगी, अच्छे से तलूँगी, इतना तलूँगी कि मसाले का भी अपना मतलब ऑयल अलग हो जाए और मसाला अलग हो जाए, भुना हुआ एक स्टेज होती है ना वो आ जाएगी। इसके बाद क्या करेंगे हम, इसके बाद हम करेंगे कि इसमें हस्ब ज़रूरत पानी। अच्छा, मैं आधा किलो चिकन की रेसिपी दे रही हूँ तो आधा किलो में चार गिलास पानी इनफ होगा, तो मैंने भी इतना ही डाला था। और हमारे यहाँ खाना सिर्फ सहरी में ही खाया जा रहा है तो मुझे इतना कोई वो भी नहीं था कि मैं पतला शोरबा करके खूब ज़्यादा चलाऊँ। तो सहरी में बंदा कितना एक प्लेट खा लेगा, लेकिन ये nihari इतनी अच्छी बनी थी माशाल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र है कि तीन प्लेट खा ली गई थी, बहुत टेस्टी बनी थी। ठीक है, फिर मैंने यहाँ पर चार गिलास पानी डाल दिया और इसको ना मीडियम फ्लेम पे रखिएगा गलने के लिए। इस तरह रखिएगा कि आपका पानी भी ना जले और चिकन भी गल जाए और चिकन की यखनी भी निकल कर आ जाए, मेन चीज़ ये होगी। अच्छा ठीक है। अच्छा, अगर कोई चाह रहा है कि इतने बड़े पीस पे चिकन ना ना ले और नॉर्मल कट ले ले तो वो उस पर भी ये रेसिपी सेम ट्राई कर सकते हैं, बस वो चिकन की, ये चिकन के लिए है ये रेसिपी ना। और बीफ का जो स्टाइल होता है शान के nihari के मसाले के साथ वो अलग होता है। यहाँ पे मैंने ले लिया है आधा, ये एक प्याली होती है जैसे कि मीठा जिसमें खाते हैं, वो आधी आधी से थोड़ी सी ज़्यादा प्याली मैंने आटा लिया। नॉर्मल रेगुलर हमारा चक्की का आटा आता है जो कि वाइट नहीं होता, चक्की वाला जो ब्लैक थोड़ा सा ब्राउन सा आटा होता है ना, वो वाला आटा लिया है। मकई का आटा भी जाता है पर मैं नहीं डालती, मकई के आटे से बहुत हैवी हो जाती है nihari. तो यहाँ पे मैंने बहुत ही हल्की फ्लेम पे, बहुत हल्की आग पे मैंने ना इस आटे को भूना, इतना भूना कि इसकी खुशबू निकल कर आ जाएगी। जैसे कि हम हलवे वगैरह में नहीं बेसन भूनते हैं, आटे का हलवा बनाते हैं, उसमें भूनते हैं, कितनी प्यारी सी खुशबू निकल आती है। तो इसमें भी हमने यही करना है, हल्की हल्की आंच पे इसको भूनना है। तेज़ आंच पे इसीलिए नहीं भूनेंगे हम क्योंकि आटा फ़ौरन जल जाता है। ठीक है, इसको भून के निकाल के एक तरफ रख लेना है, आटे को बिल्कुल ठंडा कर लेना है। ठीक है, जब पतीली में डालेंगे उससे पहले आपका आटा बिल्कुल ठंडा हो। उसके बाद यहाँ मैंने आधे घंटे में चिकन ना बिल्कुल स्लो मीडियम फ्लेम पर गल गई थी। मैं ये बना भी सहरी के टाइम ही रही थी। <laughs> इत्तेफाक देखें आप, देखें माशाल्लाह से कितनी अच्छी गल कर आ गई है। और जितना पानी था वो सारा का सारा जो है ना वो गल गया। और ये ऑफ कैमरा मैंने इसको कट करके देखा तो ये आराम से टूट गई थी, पर बस तोड़ा था। ऐसा हो कि ना बस हाथ लगाएं और गोश्त टूट जाए और वैसे पूरा साबुत रहे, इस तरीके का गलाइएगा। बहुत ज़्यादा भी ना गल जाए कि वो पूरा रेशा रेशा खुल कर आ जाए, ऐसा नहीं होना चाहिए।
तो अब हम क्या करेंगे कि जो मैंने आटा जो है ना घोल के सॉरी भून कर रखा हुआ था ना, उसको नॉर्मल टेम्परेचर वाले पानी में घोल लेंगे। बस इतना घोल बना लेंगे कि इसके सारे लम्स ख़त्म हो जाएं। और जो है ना फिर हम इसको nihari में डालने के बाद अच्छे से चलाते रहेंगे चलाते रहेंगे, तमाम लम्स ख़त्म हो जाएं। अच्छा, अगर आप गरम गरम आटा घोलेंगे ना तो उसमें तो वो मोटे मोटे से लम्स बन जाएंगे और वो तो फिर मसला हो जाएगा, वो तो आपका लगेगा ही नहीं कि बहुत अच्छी किसी खातून ने <laughs> nihari बनाई है। तो इसके लिए अच्छा ये है कि कोई पता ही ना चले कि आपने nihari को गाढ़ा कैसे किया हुआ है। तो ना आटे का कोई लम्स, ना अगर आप मकई का आटा डाल रहे हैं तो कुछ भी नहीं आना चाहिए। नॉर्मल जैसे हम बाज़ार की nihari खाते हैं कितना स्मूथ सा उनका टेक्सचर होता है, तो हमारी nihari में भी ऐसी आना चाहिए। यहाँ पे देखें थोड़े थोड़े से मेरे पास लम्स आ रहे थे, तो ये जो ये वाला स्पैचुला होता है ना, आ, क्या कहते हैं इसको, नायलॉन होता है ना ये शायद, इसका ये ले लें एक दफ़ा, आपकी ज़िंदगी आसान हो जाएगी। बहुत सी चीज़ें इससे ईज़ी हो जाती हैं। नॉन स्टिक में तो बहुत ही अच्छा रहता है ये वाला स्पून ना, स्पैचुला स्पून। तो जो है ना बस इससे मैं ये इससे ख़त्म कर दूँगी और इसको अब पकाऊँगी। ये आ, अच्छा, अगर हम जो देगों में nihari बन रही होती है ना, वो स्टार्ट में ही आटा वाटा सब ताल के चढ़ा देते हैं, तो आटे का कच्चा पन्ना वो उससे ख़त्म करते हैं बहुत देर तक पका के। हमने क्या करा, हमने आटा भून के डाला है, तो हमने आटे का कच्चापन तो वहीं पे ख़त्म कर दिया। अब ये अपना पकती रहेगी। अब जो मेन होगा ना, हम nihari में मैंने तरी तो करी नहीं, अब मैं क्या करूँगी, तरी कहाँ से लाऊँगी। असल तो होता है nihari का रोग़न, कुछ लोग तरी कहते हैं, कुछ लोग रोग़न कहते हैं, कुछ लोग तड़का कहते हैं, तो वो कहाँ से लाऊंगी। तो अभी आगे आगे आप देखते जाइएगा। और देखिए मैं इसमें ये दिखा रही थी कि जो है ना मुझे पूरा आटा जो मैंने एक प्या, आधी प्याली से थोड़ा सा ज़्यादा लिया था, पूरा चला गया था इसमें। और मुझे यहाँ पे दोबारा से वॉइस ओवर करना पड़ रहा है। मैंने डायरेक्ट रेसिपी बनाई थी पर पीछे इतना शोर था, हालांकि मैं सहरी के टाइम बना रही हूँ, बस ढोल वाले ही आए थे उठाने के लिए <laughs> लेकिन ना चूल्हे की अपनी इतनी अच्छी आवाज़ आ रही होती है सूम करके, जो कि सिर्फ सहरी में, सहरी के ढाई तीन बजे तो गैस बहुत अच्छी अल्हम्दुलिल्लाह आ रही होती है। हाँ चार बजे चार बजे के बाद थोड़ी हल्की हो जाती है जब पराठे बन रहे होते हैं। और हमारे घर में तो अल्हम्दुलिल्लाह पराठे खाए जाते हैं सहरी में। आप लोग भी बताइएगा आप लोग क्या खाते हैं। अच्छा जी, यहाँ पर बन रहा है तड़का सहरी का, ओ सहरी का नहीं सॉरी nihari का। मैंने तो घी में वही तड़का दिया था, कुछ चीज़ें घी में ही अच्छी बनती हैं। यहाँ पे मैंने ले लिया होगा एक कप, एक कप से आ, कम थोड़ा सा घी ले लें आप, जितना पसंद, जितना ज़्यादा तड़का पसंद करते हैं। हमारी फैमिली में ना nihari में ज़रा अच्छा तड़का पसंद किया जाता है, बहुत अच्छा सा रोगन अलग से दिखे। तो उसमें मैंने एक छोटी प्याज ले ली थी, उसको बहुत अच्छा सा फ़ाइन सा चॉप करिए और वो डाल दीजिए और उसको पकने दें, मतलब ब्राउन हो जाए, गोल्डन से ब्राउन, बहुत ज़्यादा डार्क कलर पे ना जाए, ना बहुत ज़्यादा लाइट हो। अगर बहुत ज़्यादा लाइट होगी ना तो वो nihari में आपको फ़ील होगी, तो वो अच्छा नहीं लगेगा। और ये कश्मीरी लाल मिर्च दिखा रही हूँ मैं, जो कि कलर के लिए होती है। एक पैकेट आप घर में ला के ज़रूर रखें, कौरमा वगैरह भी बनता रहता है और भी बहुत सी चीज़ों में ये चली जाती है।
तो या तो खुली ले लें या डब्बे वाली ले लें, ये रखा ज़रूर करें अपने खानों का लुक अच्छा करने के लिए। देखें यहाँ पे कितना हल्का सा गोल्डन कलर आया है ना। तो बस अब इसमें मैंने ये कश्मीरी लाल मिर्च डाल दी और जो है मैं इससे क्या करूँगी, ये है मेरा वो कलर, वो तरी जो कि जो है ना हमें बाज़ार की निहारियों में दिख रही होती ना, कितना लाल लाल सा उनका रोगन आ रहा होता है। तो ये हमने एक हैक सा है, ये टिप है, ये ज़रूर फॉलो करिएगा। आपसे आपके मेहमान ज़रूर पूछेंगे कि इतना अच्छा रोगन, कुछ लोग तो रोगन सेपरेट कर लेते हैं ना, nihari में एक साथ ही चढ़ाते हैं तेल और जब उसमें आटा डालने से पहले ना अलग कर लेते हैं, लेकिन मेरे तरीके से बनाएंगे ना आपका ये रोगन दोबारा गर्म करने पे भी गायब नहीं होगा, ये और अच्छे से निकल कर आ जाएगा बस। ठीक है, अब क्या करना है, जब ये आपने आटा डाल के अलग से पका ली थी ना आपने अपनी nihari, अब क्या करना है, जब हमने वो डाल दिया ना भगार, उसके बाद हमने अदरक के टुकड़े और हरी मिर्च लाजमी डालनी है, इसकी एक खुशबू निकल कर आती है nihari में। तो जो है ना इसको ढक के ना पंद्रह बीस या मैं तो कहूँगी आधा घंटे के लिए रख दें। इससे क्या होगा, वो वो जो हमने भगार डाला था ना वो अंदर तक जाता है और वो दोबारा वापस ऊपर पूरी लेयर आ जाती है। ये भी एक टिप है nihari के लिए। तो आप आधे घंटे तक उस nihari को खाएंगे नहीं, उसको छोड़ देंगे, उसके बाद आप खाएंगे। और देखिए माशाल्लाह से ये माशाल्लाह फ़ाइनल लुक फ़ाइनल लुक बहुत अच्छा सा इसलिए नहीं दे सकी, सहरी का टाइम हो गया था, ये हम दस्तरखान पर ही बैठे हुए थे। और जो है ना ये देखें एक पीस तो है और माशाल्लाह माशाल्लाह इतनी पसंद करी सबने, अल्लाह का शुक्र है। और ख़ुद मुझे भी ना इसमें किसी चीज़ की कमी नहीं लगी। लाइक करके जाइएगा, फ्रेंड्स एंड फैमिली में याद से शेयर करेगा, मुझे अपनी दुआ में याद रख।